है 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 गाइस वेल्कम टूमाइश इनाइश सक्सेस सीक्वल्स आप हम डेल इनलाइश करते हैं निफ्टी और में एक्सपेक्टेट मोर इंपोर्टन लेवल तो जैसे कि कल मैंने बता है था हम निफ्टे में लॉंग थे मैंने 24,000 का कॉल ऑप्शन लिया था तो जिसे मुझे अच्छा खासा प्रॉफिट आज देखने को मिला है करीब 229 के आसपास मैंने पर्चेस किया था और मैंने आज उसको करीबन 304 के आसपास पैचा है तो काफी अच्छा गेंदा और अगर आप देखें अगर आप मेरे सबढ़न को एंहां कर तो कह सिधस्या को के जैसे मार्गें का कॉल ऑप्शन तल यह टेल उस त्वब्सक्राइक मेंने कर सब्सक्राइब कशम प्रस्ट यह पिकल अग उससे में कि और विकcciones और सकरेश्यए दिए 937 पर मैंने बताया था I am holding on to my longs and 947 पर मैंने बताया था कि cover your longs so बाद में मैंने एक और call दिया था कि can go long in a gail looks good for a target of 450 with a stop loss of 436 तो gail में भी एक अच्छा call मेरे इसाब से बन रहा है मेरे पास gail के 450 के call है जिसमें मुझे already एक रुपया पर lot profit हो रहा है तो that is also going well as far as the calls are concerned so जैसे ही मैंने WhatsApp update किया था उसी के बाद मैंने लिया था तो उसके बाद ही उसमें increase देखने को मिला है तो देख सकते हैं आपकी जो निफ्टी और स्पेशली निफ्टी है और उसके आप उसके जो moving averages वाला analysis अगर आपने मेरा वीडियो देखा है तो आपको देख जाएगा कि बैरिश क्रोसवर बना हुआ है यह सज़ेस्ट कर रहा है कि उपर के लेवल के जो resistance है वो प्रिवेल करेंगे और मार्केट उपर उपर के लेवल पर रिस्टेंस करेंगा और यही रीजन था हमने याद बैंक क्रिफ्टी में अपना जो position थी उसको अर्ली कवर कर दी हाला कि अगर आप देखें option chain data की तरफ तो 10,000 से लिए 10,300 तक की option activity range बंती दिख रहे है 200 points निचे की तरफ और 100 points उपर की तरफ call data का analysis short में यह कहता है कि 10,200 से लिए 10,000 तक की strike prices पे जिन्होंने भी call short कर रहे थे वो पनी position cover कर रहे है तो बिसकिन जब call short covering होती है तब market में stable to bullish kind of move ब नहीं है आला कि change in open interest इतना significant नहीं है लेकिन फिर भी एसेंजिस कर रहा है कि market participants 10,300 तक की तक का level maximum upside market में expect कर रहे है अगर हम put की तरफ देखें तो दोस्तों put में 10,200 के put काफी right हुआ है अगर आप देखें तो करीब 20 lakhs change in open interest था सुबह अगर आपने देखा होता लेकिन वो घ interest है तो यह suggest कर रहा है कि market participants जो है वो market को stable to bullish kind of में देखा है तो 10,200 के उपर उनकी expectation है market market trade करेगा तो यहां पर कोई convincing उपर की तरफ के मौह नहीं देख रहे है हाला कि stable to bullish kind of more market participants expect कर रहे हैं अगर आप निफ्टी में long है बना को आपको उपर की तरफ का मौह मिलता है तो मेरे यह सबसे 10,240 यह 10,237 के आसपास आप उतना profit बुक कर देना चाहिए उसके उपर अगर मार्केट जाता है 1052 के आसपास तो definitely अतना profit बुक करें उसके उपर अगर थोड़ा बहुत करता है तो आपके पास एक opportunity होगी market में long जानेगी क्योंकि यहां रिस्क रिपाट रिश्यो तो हम आपको update कर दूँगा पट मेरे YouTube viewers के लिए मेरे यह request रहेगी कि लॉंग अभी जाना मेरे इसमें ठीक नहीं रहे क्योंकि बना हुआ है कभी भी market नीचे की तरफ आ सकता है और नीचे की तरफ का जो target बनेगा अगर market नीचे की तरफ आएगा तो वह बनेगा 10,160 तो 10,160 के आसपास अगर market आता है और यहां से आपको थोड़ा बहुत नीचे की तरफ rejection देखने को मिलता है तो आप उपर की तरफ की पोजिशन बना सकते हैं target आप expect करें 10,170 और उसके उपर अगर market rate करता है तो 10,188 का target आप expect कर सकते हैं मेरे इसाब से उपर की जो resistance है उसका break वना काफी ज़रूरी है मेरे इसाब से बैरिश क्रॉस ओर जो बना है वो suggest कर रहा है कि थोड़ा बहुत market में इन decision देखने को मिल रहा है इंडिकेटर्स को देखें तो मैकडी में आपको देख रहा है कि नीचे की तरफ से उपर की तरफ का कवर बद्धा देख रहा है जो सब्सक्राइब करने जा रहा है तो अन्लेस नंटेल यह बुलिश क्रॉस ओर फोर्म होता है हम इसमें लोग नहीं जा रहे है आरे सभी में तो वल्टालिटी कंटिनियूसली डाउन होते देख रही है तो जब डाउन वल्टालिटी होती है तो उपर की तरफ के मूह गिले वह काफी अच्छा माना जाता है तो उसके कारेंद पर देखने को मिल रहा है कि आज जो नीचे के तरफ का मूह था वह एट डेस के सिंपल की दरफ ट्रेड कर रहा है अगर यह ब्रेक करता है तो मार्केट डेफिनेटली एट डिसके एक्सुलिशन मोह रच की दरफ जाने के चांसे ज्यादा है तो इसमें हमने कोई फिलाज पॉजिशन नहीं बनाई क्योंकि मार्केट एक क्रूशन लेवल पर सपोर्ट लिया तो यह सब्सक्राइब करेंगे तो आपको दिख जाएगा कि बीच के जो लेवल से मतलब ब्रॉड ऑप्सिन अक्ट्विटी रेंज हो है वह है 23,700 से 25,000 उसमें बीच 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 में 24,200 से लेके 24,400 और 24,600 से लेके 24,900 में फ्रेश बुलिच पोजिशन मनिया तो यह सजेस्ट कर रहा है हलकी फुलकी मार्केट पार्टिसपेंट की उपर की तरफ के एक्सपेक्टेशन फर्दर आप देखें कॉल स्वाट्स कबर हुआ है नीचे की लेवल पर लाइक 23,700 से लिगे 24,100 तो यह सजेस्ट कर रह है उसमें पुट लॉंग कावर होना चालू चुक है तो यह सजेस्ट कर रहा है बुलिच काइंड ओफ एक्सपेक्टेशन नीचे की लेवल की बात करें 23,700 लेके 24,300 तक यहां पर पूट राइटिंग ही देखने को मिल रही है तो अल इन अल अगर आप देखे तो स्टेबल काइंड ओफ मोव बन रहा है लेकिन बैंक निफ्टी अभी भी थोड़ा तकलीफ स्टी अभी थोड़ा तकलीफ दे सकते हैं क्योंकि बैर इस क्रॉस्वर बना हुआ है फदर आप देखे अगर यहां से आपको अच्छा मोव मिलता है मेरे इसाब से मैं आपको कल लेकिन हम बेट करेंगे इसका इसमें ब्रेक लेने की और अगर यह रेड लाइन की उपर की तरफ क्लोज करता है तो आप्शन चार्ट देखके हम बिल्कुल इसमें लॉंग जा सकते हैं अगर आप मेरे यूट्यूज वीडियो देखके इसको ट्रेड करना चाते हैं तो मैं सब्सक्राइब करेंगा कि आप मैकडी में अगर बुलिश क्रॉस वर नीचे के लिवल पर बनता है और आरेसाई वाइट जो येलो लाइन है उसको ब्रेक करती है तो अब इसमें लॉंग पोशिशन मना सकते हैं अगर मार्ट उपर की तरफ ट्रेड करता है तो 24,260 एक ने बात करी मैंने गेल में भी पुशिशन मनाई है तो मैं आपको एक बार देखा देता हूं कि गेल में क्या लॉजिक है और क्यों इसमें पूजिशन मना नीचाहिए और अगेल मेरे सबसे एक अच्छा मूव सजिश कर रहा है और मुझे लगता है कि इसमें एक स्ट्रॉं सब्सक्राइब कर देखने को मिल रहा है तो और एक अपट स्लोपिंग ट्रेंड यहां पर मता दिख रहा है और बुलिश क्रॉस ऑफर इसमें बनने ही बाला है और आप देख सकते हैं कि सिरो लाइन के आसपास इसमें बुलिश क्रॉस और बना है आरे साई ने फिप्टी अ और बुलिश मूँ साथ साथ नहीं जाते फिर भी मेरा यह मानना है कि इसमें डेफिनिटली अगर आप चाहें तो एक फ्रेश बुलिश पोजिशन अल्डेडी हमने बनाई हुई है अगर आप चाहें तो इसमें आप फर्दर कल के दिन में आप इसमें देख सकते हैं अगर सब्सक्राइब करें अगर आपको वीडियो पसंदा तो लाइक करें सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को शेयर करें अपने दोस्तों के साथ और कोई भी डाउट है तो आप कॉमेंट सेक्शन में मेंस्टन कर सकते हैं ठैंक्यू क्वाइब का, है पर एक्वाइब करें दो दोदिने प्राइब करें सब्सक्राइब कर दोदिना इसमार्थ करें आपको वीडियों कर दोस्तों में आपको